नमस्कार पशुपालक भाइयों, नमस्कार वेटनरी के स्टूडेंट्स। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत से पशुपालक भाइयों के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है और कमेंट भी आ रहे हैं कि इस टॉपिक पर भी हमें एक वीडियो बनाकर दिखाइए। ठीक है, तो दोस्तों आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, यदि गाइस आपके पशु को मधुमक्खी काट लेती है, ततैया काट लेता है या फिर बिच्छू, अगर आपके पशु को ये जीव काट लेते हैं और जो इनका जहर होता है, ठीक है, तो आप क्या देसी नुस्खे से इलाज कर सकते हैं, क्या इनको मेडिसिन दे सकते हैं, ये जानेंगे आप आज की इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर वॉच करें। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे Veterinary Classes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करके हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाइए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, जो हमारे पशु होते हैं उनको मधुमक्खियाँ, बिच्छू और जो ततैया होता है वो काट लेती है। दोस्तों अगर हमारे पशु को बिच्छू और मधुमक्खी काट ले तो उसका तो हमको जो है डंक, छोटा सा जो डंक होता है वो नज़र आ जाता है, लेकिन होता क्या है कि जो ततैया होता है जो हमारे पशु को काटता है तो उसका उतना जो हमें मालूम नहीं चलता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों इससे क्या होता है कि जब ये काट लेते हैं तो हमारा पशु बिल्कुल सुस्त हो जाता है और व्याकुल हो जाता है। ठीक है, और वो बार बार जो है इरिटेशन करता है, यानी कि एक स्थान पर खड़ा नहीं रहता है। तो दोस्तों इस समस्या के समाधान के लिए आप क्या घरेलू उपाय कर सकते हैं, तो सबसे पहले घरेलू उपायों की बात करते हैं। तो दोस्तों जिस हिस्से में अगर बिच्छू ने काटा है या फिर ततैया ने, और अगर आपको वो डंक दिख रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि पोटेशियम परमैंगनेट आता है, मेडिसिन है दोस्तों, और इसमें क्या है कि आपको ईज़िली मिल जाएगी मेडिकल की शॉप में, तो आपको लेना है और उस हिस्से में जो है बिल्कुल थोड़ा सा जो है जो पोटेशियम परमैंगनेट है उसको पीस सकते हैं या फिर पानी में घोलकर जो है उस स्थान पर लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों दूसरे नंबर पर मैं बात करूँ घरेलू नुस्खों में, तो टूथपेस्ट अगर आपके घर में अवेलेबल है, ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों टूथपेस्ट जो आपको लेना है और उस हिस्से में जो है टूथपेस्ट आपको लगा लेना है जहाँ पर उसको जो है डंक मारा है। तो टूथपेस्ट क्या होता है कि एंटीसेप्टिक का काम करता है, तो इससे क्या होता है दोस्तों कि पशु को जो है इन्फेक्शन नहीं होगा। आप जो है टूथपेस्ट का जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर बात करते हैं शहद। अगर आपके पास शहद है तो आप उस हिस्से में जहाँ पर पशु को मधुमक्खी ने या फिर बिच्छू ने या फिर ततैया ने डंक मारा है तो आप शहद भी वहाँ पर उस स्थान पर लगा सकते हैं। दोस्तों चौथे नंबर पर हम बात करते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसे मीठे सोडे के नाम से भी जाना जाता है। तो आप सोडियम बाइकार्बोनेट को ले सकते हैं, उसको पीसना है, पीसने के बाद पानी में मिलाना है और मिलाने के बाद जहां पर पशु को इन्होंने डंक दिया है, जो मधुमक्खी है, ततैया है, तो उस हिस्से पे लगा देना है।
तो ये भी एक काफ़ी जो है यूज़फुल होता है आपके पशु के लिए। और दोस्तों लास्ट में बात करता हूँ पपीते को लेकर। तो दोस्तों अगर आपके पास पपीता है, घर में है, तो दोस्तों उसको क्या करना है कि पपीते को लेना है, उसको काटना है बीच में से, और बीच में से दोनों साइड के जो बीज वाला पोर्शन होता है वो जो है आपको क्या करना है कि उस बीज वाले पोर्शन को उस हिस्से पर आप कह सकते हैं कि रगड़ना है जहाँ पर पशु को डंक मारा है। तो ये भी काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। और दोस्तों एक और मैं आपको अगर आपको बताऊं तो जो पानी होता है, पानी से जो है आप उस हिस्से को जो है भिगा दें, पानी से जो है जहाँ पर डंक मारा तो पानी भी लगा सकते हैं, या फिर बर्फ़ की सीली लें। बर्फ़ बिल्कुल दोस्तों आप बड़ी सीली ले सकते हैं जितनी आपके हाथ में आ जाए, और 10 से 15 मिनट में जो है उस सीली को आपको जो जहाँ पर डंक लगाया है पशु को, तो उस हिस्से में बर्फ़ की सीली को जो है आपको रगड़ना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों ये जो है सारे उपाय घरेलू उपाय हैं। ये जो है आप इनमें से कुछ भी अगर एक चीज़ भी आप अपने पशु के साथ कर लेते हैं तो आपके पशु को आराम हो जाएगा। तो गाइस अब हम बात करते हैं मेडिसिन की और इंजेक्शन की कि अगर आपके पशु को बिच्छू, ततैया या फिर मधुमक्खी काट लेती है तो आपको कौन-कौन से इंजेक्शन आप पशु चिकित्सक की सलाह के अनुसार अपने पशु को लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों सबसे पहला जो इंजेक्शन मैं आपको बताने वाला हूँ इसका नाम है एविल। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको ईजिली मिल जाएगा मेडिकल की शॉप में। सो गाइस एविल जो इंजेक्शन होता है ये होता है कि अगर आपके पशु को जो है चीज़ काट लिया है, ठीक है, जैसे मधुमक्खी हो गई और ततैया हो गया, तो आप एविल इंजेक्शन को लगा सकते हैं। और दोस्तों ये प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है, आप लगा सकते हैं एनिमल को। और गाइस अगर बड़ा जानवर है तो आप उसको 10 एम एल लगा सकते हैं इंट्रामस्कुलर। अगर छोटा जानवर है तो आप उसको 5 एम एल तक लगा सकते हैं अगर गोट शीप है। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरे नंबर का जो इंजेक्शन है दोस्तों ये बिल्कुल इसको भी आप यूज़ में ला सकते हैं। इस इंजेक्शन का नाम है आइसोफ्लूड। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो इंजेक्शन है प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है, इसको भी आप लगा सकते हैं, इंट्रामस्कुलर यह इंजेक्शन लगेगा। ठीक है, और दोस्तों क्या है कि आपको भी मेडिकल शॉप में मिल जाएगा। तो गाइज़ यार ये जो इंजेक्शन है अगर बड़ा जानवर है तो आप 10 एम एल तक लगा सकते हैं, छोटा जानवर है तो आप उसको 5 एम एल इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों तीसरा जो इंजेक्शन है उसका नाम है ग्लोरफिल माइन मेलेट इंजेक्शन। ठीक है फ्रेंड्स, तो दो, दोस्तों ये जो इंजेक्शन है इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर पशु को मधुमक्खी ने काटा है, ततैया ने काटा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस इंजेक्शन को भी आप लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आप एविल अगर एविल आइसोफ्लूइड इंजेक्शन आपको नहीं मिल रहा है तो आप इस इंजेक्शन को भी लगा सकते हैं। और दोस्तों इसमें भी सेम रहेगा, अगर बड़ा जानवर है तो 10 एम एल, छोटा जानवर है तो आप उसको जो है 5 एम एल इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब दोस्तों बात करते हैं और दोस्तों अब एक और इंजेक्शन के बारे में मैं आपको बताता हूँ, इसका नाम है डेक्सामेथासोन इंजेक्शन, ठीक है। दोस्तों इसका इस्तेमाल भी किया जाता है अगर हमारे पशु को मधुमक्खी काट लेती है, ततैया काट लेता है और वहाँ पर जो है जख्म है, तो दोस्तों आप इस इंजेक्शन को भी लगा सकते हैं, डेक्सामेथासोन। लेकिन गाइस इस इंजेक्शन का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका पशु दुधारू है, प्रेग्नेंट है, आपका पशु दूध देता है और दोस्तों अभी आपका पशु ब्याने को है यानी कि प्रेग्नेंट है, तो उस स्थिति में आप अपने पशु को इस इंजेक्शन को लगाने की गलती ना करें। प्रेग्नेंट एनिमल और दुधारू पशु को ये इंजेक्शन नहीं लगाना है, ठीक है। और दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर दुधारू पशु नहीं है तो आप उसको लगा सकते हैं। बड़ा जानवर है तो आप उसको 10 एम एल लगा सकते हैं, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन ये लगेगा। अगर छोटा जानवर है तो 5 एम एल लगा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि अब ये तो हो गया कि इन इंजेक्शन को आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों अब है कि जिस हिस्से में काटा है मधुमक्खी ने, ततैया ने, तो उस हिस्से में क्या होगा कि स्वेलिंग भी आएगी यानी कि सूजन भी आएगी, तो इसमें आप पशु को क्या इंजेक्शन दे सकते हैं। तो दोस्तों निमोस्लाइड पैरासीटामोल इंजेक्शन आता है, ठीक है। अगर पशु में उस हिस्से में स्वेलिंग आई है तो आप इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। बड़ा जानवर है, इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन लगेगा, और बड़ा जानवर है तो उसको 10 एम एल और छोटा जानवर है, गोट शीप है, तो उसको आप 5 एम एल या 7 एम एल तक उसको लगा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब दोस्तों बात करते हैं एंटीबायोटिक में जो है आप अपने पशु को कौन सा इंजेक्शन लगा सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट में बात करते हैं ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन की। दोस्तों आपको क्या करना है कि पशु में आप ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन लगा सकते हैं और इस बात का ध्यान रखें दोस्तों ये जो है एंटीबायोटिक का काम करता है, और इस बात का ध्यान रखना है कि आपका पशु प्रेग्नेंट और दुधारू पशु और प्रेग्नेंट पशु आपका नहीं होना चाहिए, उस उनको जो है ये इंजेक्शन ना लगाएं, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक इंजेक्शन ये ना लगाएं पशु को अगर आपका पशु दुधारू है और प्रेग्नेंट है, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। और इसको भी आप लगा सकते हैं, अगर बड़ा जानवर है तो आप 10 से 15 एम एल तक लगा सकते हैं, छोटे जानवर को भी आप 5 से 7 एम एल तक लगा सकते हैं इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन।
में। कि पशुओं के सींगों का इलाज कैसे करें, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पशुओं के सींग जो होते हैं टूट जाते हैं या इसका जो कैप है ऊपर का वो निकल जाता है और उसके बाद लगातार ब्लड निकलना शुरू हो जाता है।
तो दोस्तों ये जो मैंने सब इंजेक्शन आपको बताए, कृपया करके आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक बार वेटनरी डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें, उनसे सलाह ज़रूर लें।
तो उस हालात में हम क्या करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि डॉक्टर भी हमें जल्दी नहीं मिलता, लेकिन जो ब्लड है वो लगातार निकलना।
हम आपको आइडिया दे देते हैं, आगे आपका काम होता है। सो गाइज़ ये जो घरेलू उपाय हैं इनको आप वेटनरी डॉक्टर्स के आने तक ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और Veterinary Classes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।